अगर आप भी गूगल पे का इस्तेमाल करते हैं और दोस्तों अगर आप भी गूगल पे की मदद से किसी भी मोबाइल नंबर पर रिचार्ज करते हैं या फिर बैंक ट्रांसफ़र करते हैं या फिर पैसा भेजते हैं और आपका पेमेंट फेल हो जाता है कुछ इस प्रकार से, तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको जो तरीका बताने वाला हूँ इसकी मदद से आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा और आपका पेमेंट फेल नहीं होगा। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आपका भी पेमेंट फेल हो जा रहा है गूगल पे की मदद से तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। इस वीडियो में आपको कुछ तरीका बताने वाला हूं, इस स्टेप को अगर आप भी फॉलो करते हैं तो 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे एक काम कर लेना है, यहाँ पे आपको प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पे आपको गूगल पे जो है सर्च कर लेना है। गूगल पे सर्च करने के बाद यहाँ पे गूगल पे आ जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे अगर कोई भी अपडेट आया हुआ है गूगल पे का तो सबसे पहले आपको अपडेट कर लेना है। तो यहाँ पे जैसे आप अपडेट कर लेते हैं उसका जो है आपको गूगल पे को यहाँ पे ओपन कर लेना है। गूगल पे ओपन करने के बाद कुछ इस प्रकार का जो है होम पेज आपके सामने आ जाता है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कैसे आप अपना प्रॉब्लम को सही कर सकते हैं। इसके लिए जो है सबसे पहले तो आपको ऊपर के साइड में प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। प्रोफाइल पे आने के बाद आपको बैंक अकाउंट का जो ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे आ जाते हैं सिंपली आपको अपना बैंक पर जो है क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर के साइड में जो थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आने के बाद आपको रिमूव अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सबसे पहला काम आपको ये करना है। इसके बाद क्या करना है चलिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपका जो है अकाउंट यहाँ से रिमूव हो जाता है उसका जो है आपको जो है बाहर आना है और यहाँ पे गूगल पे पे जो है थोड़ा देर आपको दबा करके रखना है। यहाँ पे आने के बाद आपको जो है इन्फो वाले ऑप्शन पे या फिर आई बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आने के बाद नीचे के साइड में आपको आना है और स्टोरेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करना है और यहाँ पे डिलीट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे क्लियर डेटा का ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है तो यहीं पे जो है आपको देखने को मिल जाएगा। आप जो है गूगल पे का डेटा एक बार क्लियर कर दीजिए। जैसे आपका डेटा क्लियर हो जाता है फिर से जो है आपको गूगल पे यहाँ पे ओपन कर लेना है। गूगल पे ओपन करने के बाद आपको परमिशन को अलाउ करना है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी सेलेक्ट कर लेना है। ईमेल आईडी सेलेक्ट करने के बाद आपको एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे दोबारा से क्लिक कर देना है। आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको अपना ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आ जाता है और यहाँ पे जो है आप होम पेज पे आ जाइएगा। यहाँ पे आने के बाद जो है अब आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है। यहाँ पे डायरेक्ट आप ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक कर सकते हैं या फिर प्रोफाइल पे क्लिक करना है आपको और यहाँ पे जो है सेंड मनी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अपना बैंक का नाम जो है सर्च कर लेना है। यहाँ पे जो इस प्रकार से आप जो है सर्च कर सकते हैं या फिर ऊपर के साइड में आप लिखिएगा बैंक का नाम तो भी यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा पेटीएम पेमेंट बैंक आ गया। सिंपली हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। परमिशन को आपको यहाँ पर से अलाउ कर देना है।
यहाँ पे आने के बाद आपको वो वाला सिम सेलेक्ट कर लेना है जिसका नंबर आपका बैंक अकाउंट से लिंक है। यहाँ पे हमारा सिम वन है, हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। परमिशन को यहाँ पे फिर से अलाउ कर देना है और यहाँ पे आपको थोड़ा देर वेट करना है। यहाँ पे जो है आपका जो है नंबर वेरीफाई हो रहा है और दोबारा से जैसे आपका बैंक अकाउंट लिंक हो जाता है एक बार, उसका जो है आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा यूपीआई आईडी यहाँ पे लिंक हो रहा है और यहाँ पे फाइनली हमारा जो है बैंक अकाउंट भी लिंक हो गया। अब दोस्तों एक बार जैसे आपका बैंक अकाउंट लिंक हो जाता है, आपने एक बार अपने अकाउंट को रिमूव करके दोबारा से यहाँ पे ऐड कर दिया तो 100% आपका प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। अगर फिर भी आपका पेमेंट फंस रहा है, फेल हो रहा है, तो दोस्तों आपका बैंक का जो सर्वर है वो फेल है। आपको कुछ नहीं करना है, इंतजार करना है कुछ समय और दोस्तों आपका जो है जैसे सर्वर सही हो जाता है हंड्रेड परसेंट आपका पेमेंट होना स्टार्ट हो जाएगा, पेमेंट फेल नहीं होगा। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।